नमस्कार दोस्तों स्वागत अनिती की देशी रसोई में अगर आप अमारी चैनल पर नहीं है तो अमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नीची दिए के बैल आइकन को दो बालेना ता क्याने वाली वीडियो को लुण आपको मिलता रहे अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करना शेयर करना और कोमेंट करना आज आपको बताएंगे बजार से स्वादिष्ट पॉपकॉन घर पर कैसे बनाएं तो इसके लिए हम यूज करेंगे देशी घी का एक चमच नमक एक टोरी पॉपकॉन और अलदी पाउडर का पॉपकॉन को हम दो बार बनाएंगे अलग अलग तरीके से तो हम एक पैन लेंगे इसके अंदर एक चमच घी का डालेंगे घी अच्छे से गरम हो जाए तब इसके अंदर पॉपकॉन डालेंगे इसको अच्छे समिला लेते हैं तर इसके अंदर एक चमच हल्दी डालेंगे ताकि इसका कलर बजार जैसा यलो र कि देख सकते हैं अच्छे इसको हल्दी को मिला लिए इसके बाद एक चमट से नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार हमारी पॉपकोन खूलने शुरू हो गए हैं हमारे पॉपकोन बनकर त्यार हो गए हैं देख सकते हैं की मजल चमट से बिश्वादिस्ट पॉपकोन बनकर तियार हो गए हैं आप इसको घर पर बना सकते हैं आप देख रहे होंगे कितने से को भी यद्प लग रहे दूर्च आप की फॉपकोन बनाने के लिए हम यूज करेंगे एक कटोरी पॉपकोन की डेशीगी और नमक यह तेहुकर कूकर में चमच गी डालेंगे इसके बाद पोपकॉन डालेंगे। हमारी पोपकॉन त्यार हो गए हैं देख सकते हैं कितने स्वाधिश्च लग रहे हैं ताब देशी घी का यूज्ज करें जिसी की गी का यूज करने से पोपकोन वे ज़ाद स्वाधिस्ट हो जाते हैं कि आप देख सकते हैं कितने अच्छी पोपकोन बनें अगर आरे वीडियों अच्छी लगे तो वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक दरूर करके जाना और वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि अधा कि अधा